हेलो फ्रेंड, मैं हूं नीता आहिर। मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं रवा का ढोकला। रवा का ढोकला बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। आज की recipe आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, subscribe ज़रूर करें।
रवा का ढोकला बनाने के लिए हमने यहाँ एक सौ पचास ग्राम लिया है रवा और एक बड़ा कप लिया है हमने छाछ। छाछ थोड़ी सी खट्टी लीजिए। कप से मेज़रमेंट करें तो हमने यहाँ दो कप रवा और दो कप छाछ लिया है। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे इसको। रवा और छाछ को हम एक दो मिनट के लिए फेंट देंगे क्योंकि रवा अच्छे से छाछ के साथ मिल जाए। देखिए हमारा बैटर रेडी है। अब हम इसको पच्चीस से तीस मिनट तक ऐसे ढककर छोड़ देंगे फूलने के लिए। ढोकला का बैटर डालने के लिए हमने यहाँ ढोकला का प्लेट लिया है। इसमें हम थोड़ा सा तेल डालकर ग्रीस कर लेंगे। तेल हम सारी प्लेट में फैला देंगे। अब हम उसमें ढोकला का बैटर डालेंगे। तीस मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। बैटर हमारा अच्छा सा फूल चुका है, थोड़ा सा हमें गाढ़ा लग रहा है। इसमें हम दो तीन चम्मच पानी डालेंगे, अच्छे से मिला देंगे। यहाँ हमने लिया है एक बड़ी चम्मच अदरक और मिर्च का पेस्ट, वो हम इसमें डाल देंगे। तीन चम्मच लिया है हमने धनिया का पत्ता, वो इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे। और एक चम्मच लिया है हमने इनो। इनो डालकर हम इसको ज़्यादा नहीं फेंटेंगे, बस इनो अच्छे से मिल जाए। अब ये बैटर हम इस प्लेट में डाल देंगे। बैटर के ऊपर हमने यहाँ थोड़ा सा लिया है धनिया पाउडर, थोड़ा सा ऐसे छिड़क देंगे। मिर्च पाउडर और लिया है हमने भुना हुआ जीरा का पाउडर। अब हम इसको स्टीम होने के लिए रख देंगे। स्टीम होने के लिए हमने यहाँ लिया है इडली का कुकर। इसमें हमने दो गिलास पानी डाला है। इसको हमने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। पंद्रह मिनट के लिए हम इसको मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। पंद्रह मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। एक बार चेक कर लेंगे इसको, नाइफ डालेंगे। देखिए हमारा ढोकला अच्छे से स्टीम हो चुका है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और ढोकला को हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद हमने इसको एक प्लेट में ले लिया है। प्लेट के चारों ओर जो चिपका हुआ ढोकला है हम इसको नाइफ की मदद से ऐसे निकाल देंगे। इसके ऊपर हम एक प्लेट लगा देंगे और उसको उल्टा कर देंगे।
ढोकला की प्लेट थोड़ी सी गर्म है, इसलिए हमें थोड़ी सी मुश्किल हो रही है निकालने में। रवा का ढोकला हमारा रेडी है, बहुत ही सॉफ्ट बना है ढोकला। एक बार फिर प्लेट से पलट देंगे इसको। अब हम इसको नाइफ की मदद से कट कर लेंगे। ढोकला को हम यहाँ पिज़्ज़ा शेप में कट कर रहे हैं, आप अपने पसंद के अनुसार कट कर सकते हैं। रवा का ढोकला बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बनाना भी बहुत ही आसान है और बहुत ही कम टाइम में वो बन जाता है। ढोकला हमारा रेडी है। एक टुकड़ा काट कर हम आपको दिखाते हैं कि कितना स्पंजी और सॉफ्ट ढोकला बना है, आप देख सकते हैं। अब हम उसके ऊपर तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ एक तड़का पैन लिया है, इसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे और एक चुटकी हम हींग डाल देंगे, एक चम्मच राई डाल देंगे, दस से बारह करी पत्ता डाल देंगे। तड़का हमारा रेडी है। तड़का को हम ढोकला के ऊपर डाल देंगे। रवा का ढोकला हमारा रेडी है। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट ढोकला बना है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप देख सकते हैं कितना फुला फुला और सॉफ्ट ढोकला हमारा रेडी है। आप उसे हरी चटनी के साथ सर्व करें।